36 गड़ में धान खरीदी को लेकर प्रदेश की सियासत हमेशा गर्म रही है चायवा मुद्दा कॉंग्रेस पाटी से उठाया हो लेकिन भाजबा प्रदेश में शासन कर रही है तो कॉंग्रेस पाटी प्रदेश सरकार से 1 नमंबर से धान खरीदी की मांग कर रही है वहीं इस पर खेलेवं राजस्व मंत्री टंकराम वर्मा ने कहा कि एक नमंबर को धान कटने के बाद गिली रहती है उसको कहीं नहीं ले जा सकते ऐसे में सरकार ने 15 नमंबर से धान खरीदी का निरणे लिया है और इस समय तक धान भी तयार हो जाएगा देखिए अब थेल के बारे में बात में बूलेंगे आप तो स्वासा की बात करें हैं उनके कहने से क्या होगा एक नमंबर को धान गिली रहती है हम किसान के बेटे हैं, किसान Haarti हैं अभी भी खेटी करते हैं एक नम्मर क को धान कड़ता है तो इतना घीला रहता है कि उसको कहें ले नहीं जा सकते है 15 नम्मर सरकार ने जो निढ़ने लिया है स्वागत योग्या है 15 नॉम्बर से धान खरीजी सुरू हो जाएगी और हमारे किसानों का धान भी तैयार हो जाएगा सत्रक्टूबर तक बारी सोने की संभावना दताए जारे किसानों के